बहुत सारे tips, tricks और और इस तरह के क्राफ्ट
और वहाँ पे मैं
Hey everyone, welcome back to my channel, this is Mansi. तो वैसे तो मैं अपने वीडियोस में हमेशा ही कुछ ना कुछ hacks और tips एंड tricks आपको बताती रहती हूँ, लेकिन आज के वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे hacks शेयर करने वाली हूँ जो आपने पहले कभी नहीं देखे होंगे और ये hacks आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे आपके time और मनी को सेव करने के लिए। और इसके पहले भी मैंने आपके साथ 13 craft hacks शेयर किए हैं एक वीडियो में, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है इसका मतलब आप बहुत कुछ मिस कर चुके हैं, तो वो वीडियो भी एक बार ज़रूर चेकआउट करिएगा। लेकिन इस वीडियो को पूरा देखने के बाद उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आई बटन में भी आपको वो मिल जाएगा। और अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो आप मुझे और भी ज़्यादा सपोर्ट कर सकते हैं हमारे चैनल को ज्वाइन करके, तो यहाँ पे आपको ज्वाइन बटन मिल जाएगा। और इस वीडियो के एंड में आपके लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। And now without wasting much time let's get started. तो जब भी मैं अपने किसी वीडियो में mod podge glue का यूज़ करती हूँ तो हमेशा ही किसी ना किसी का कमेंट नीचे आ जाता है कि हमारे पास mod podge glue नहीं है तो हम क्या करें। तो करना कुछ भी नहीं है, आपको बस चाहिए फैब्रिक ग्लू।
तो मैंने यहाँ पे फेविक्रिल का फैब्रिक ग्लू यूज़ किया है, आप किसी भी ब्रांड का फैब्रिक ग्लू यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा हमें चाहिए थोड़ा सा पानी। अब मैं एक बॉटल ले रही हूँ और उसमें फैब्रिक ग्लू ले लूँगी। And we have to mix few drops of water in it. Mix it well and your Mod Podge glue is ready. जो ग्लू और वाटर का रेशियो है वो थ्री इस टू वन होना चाहिए। अब आप इसको किसी बॉटल में स्टोर करके रख सकते हैं और इसको कभी भी यूज़ कर सकते हैं।
और इसका एप्लीकेशन कैसा है वो अभी हम आपको वीडियो में आगे दिखा देंगे। तो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट हैक की तरफ। तो अगर आप भी DIYs बनाते रहते हो तो आपने डेकोपाज टेक्निक कभी ना कभी ट्राई ज़रूर की होगी या फिर आपने देखी तो ज़रूर ही होगी।
तो मार्केट में आपको इस तरह के डेकोपाज पेपर बहुत सारे मिल जाएंगे, बहुत सारी वैरायटी में आते हैं ये। लेकिन ये सिर्फ छोटी-छोटी सी जो शीट्स होती हैं ये काफ़ी कॉस्टली पड़ती हैं।
तो सबके लिए पॉसिबल नहीं होता है, स्पेशली जब आप बिगनर होते हो तो आपके लिए पॉसिबल नहीं होता है कि आप इतने महंगे महंगे क्राफ्ट सप्लाईज खरीद सको। इसका एक सस्ता ऑप्शन मैं आपको बताती हूँ।
तो मैं कुछ इस तरह के गिफ्ट रैपिंग पेपर्स लेके आई हूँ और इसमें भी बहुत डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइंस और पैटर्न्स में आपको मिल जाएंगे। तो मैंने ये लोकल मार्केट से लिए थे और मुझे ये एक रोल दस रुपये का पड़ा है। और साइज़ में भी अगर आप देखेंगे तो जो नॉर्मल डेकोपाज शीट्स होती हैं उससे साइज़ में काफ़ी बड़े साइज़ में आते हैं, तो आप इसको कई बार यूज़ कर सकते हैं।
और इसको यूज़ करने का प्रोसेस भी सेम है। यहाँ पे मैंने एक कोस्टर लिया है और जो mod podge glue हमने DIY किया था वही मैंने यहाँ पे अप्लाई किया है, जिससे कि हम उसका भी एप्लीकेशन देख सकें। अब जैसे हम नॉर्मल डेकोपाज टेक्निक में एक बार ऊपर से भी mod podge glue अप्लाई करते हैं, तो यहाँ पे भी मैंने mod podge glue फिर से अप्लाई कर दिया है। अगेन जो DIY ग्लू था वही मैंने अप्लाई किया है एंड you can see कि कोई डिफरेंस नहीं है दोनों में। So now let's move to our next hack.
हम हमेशा इस तरह की जो पुरानी बॉटल्स होती हैं उनसे बॉटल डेकोर्स बनाते रहते हैं और इनके ऊपर ये जो स्टिकर्स होते हैं ना, ये आसानी से निकलते नहीं हैं और अगर हम इनको रगड़ रगड़ के निकालें भी ना तो ये काफ़ी ज़्यादा time ले लेते हैं। तो आज मैं आपको एक ऐसा हैक बताने वाली हूँ जिससे कि
तो इसके लिए हमें चाहिए हेयर ड्रायर। तो जो हेयर ड्रायर की गर्मी है उसकी वजह से जो स्टिकर का ग्लू है वो मेल्ट होगा और जो स्टिकर है वो बहुत ही आसानी से निकल जाएगा। अब अगर आपके पास हेयर ड्रायर भी नहीं है तो आप थोड़ी देर इसको गर्म पानी में रख दीजिए और इसका ग्लू अपने आप मेल्ट होके आसानी से निकल जाएगा। तो देखिए बहुत ही आसानी से रिमूव हो रहा है और थोड़ा बहुत ग्लू इसके बाद भी इसके ऊपर रह गया है, तो उसे हम पानी से अच्छे से साफ़ करके रिमूव कर सकते हैं।
तो अगर आपको अभी तक के हैक थोड़े से भी पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट हैक की तरफ। तो अपने पिछले हैक वीडियो में मैंने आपके साथ एक cd हैक शेयर किया था और उसको देखने के बाद आप में से बहुत लोगों ने बोला कि आपकी cd कट करते टाइम उसमें क्रैक्स आ जाते हैं या फिर वो एक स्ट्रेट लाइन में कट नहीं होती है या फिर वो कट ही नहीं होती है,
तो कट हो जाएगी।
ये वाला हैक देख लो, फिर आपकी cd ज़रूर कट हो जाएगी।
तो इसके लिए हमें हॉट वाटर लेना है और जो भी cd हमें कट करनी है उसे हम इसके अंदर डिप करके रख देंगे। तो लगभग 10 मिनट के लिए आपको इसको डिप करके रखना है। तो 10 मिनट बाद जब आप इसको निकालेंगे तो आप इसको बहुत आसानी से कट कर लेंगे। और दूसरी एडवाइस मैं आपको ये दूंगी कि आपके घर में जो भी सबसे पुरानी या बेकार SCISSOR हो आप वो यूज़ करिएगा, क्योंकि अगर आप एक अच्छी SCISSOR यूज़ करेंगे तो वैसे भी cd कट करने में ख़राब हो ही जाएगी या ब्लंट हो जाएगी। तो इससे अच्छा है कि आप कोई पुरानी SCISSOR यूज़ करें। और अब देखिए कि इस तरह से कट करने से कोई भी क्रैक्स नहीं आए हैं।
तो मैं पिछले पाँच छः सालों से क्विलिंग आर्ट से रिलेटेड चीज़ें बना रही हूँ और इतने सालों के एक्सपीरियंस से मैंने बहुत सारे छोटे-छोटे tricks और hacks सीख लिए हैं। और अगर मैं अभी आपके साथ शेयर करने लगूँ तो 10-20 tricks तो सिर्फ क्विलिंग से ही रिलेटेड हो जाएंगे, लेकिन फ़िलहाल के लिए अभी मैं आपके साथ एक हैक शेयर कर रही हूँ।
तो क्विलिंग आर्ट वैसे तो बहुत आसान है, कोई भी इसे बना सकता है, लेकिन हर किसी से उतनी सफाई नहीं आ पाती है। तो इसके लिए आपको बहुत छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान रखना होता है। जब आप दो स्ट्रिप्स को आपस में स्टिक करते हैं तो उनको बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में स्टिक होना चाहिए, थोड़ा सा भी टेढ़ा मेढ़ा हो जाएगा तो फिर बाद में वो दिखाई देता है, जिसकी वजह से अच्छी फिनिशिंग नहीं आती है।
दूसरा काम क्या है कि जब हम इसको रोल करते हैं तो पहले तो हम रोल कर लेते हैं, लेकिन रोल करने के बाद जब आप इसको पास से देखेंगे तो ये बहुत ही अनइवन से इसकी सरफेस रहती है। तो हम क्या करते हैं कि इसको एज इट इज़ यूज़ कर लेते हैं और जिसकी वजह से फिनिशिंग अच्छी नहीं दिखाई देती लास्ट में। तो आपको सिंपली इसको किसी फ्लैट सरफेस पे रख के कुछ इस तरीके से प्रेस करना है दोनों साइड से, तो जो भी इसमें अनइवननेस है वो एकदम प्लेन हो जाएगी। तो इस तरह से अगर आप बहुत ही माइन्यूट माइन्यूट डिटेल्स पे ध्यान देंगे तो आपके काम में सफाई दिखाई देगी।
तो चलो अब हमने इयरिंग्स तो बना ली, लेकिन अब इसमें पीछे लगाने के लिए हमें एक स्टॉपर भी चाहिए होता है।
तो इस तरह की स्टड इयरिंग्स जो भी होती हैं उसमें पीछे लगाने के लिए स्टॉपर चाहिए होता है। तो वैसे तो ये मार्केट में मिल जाते हैं, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप सिंपली ये जो ग्लू गन की स्टिक्स होती हैं वो ले सकते हैं और उसका एक छोटा सा पीस कट कर लीजिए और फिर आसानी से आप इसको एज अ स्टॉपर यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपके पास इस तरह की ग्लू गन स्टिक्स भी नहीं है तो आप कोई भी इरेज़र ले लीजिए और उसमें से छोटा सा पीस कट करके आप इस तरह से लगा सकते हैं। इवन अगर आप handmade इयरिंग्स नहीं भी बनाते हैं तो आप अपनी नॉर्मल इयरिंग्स के साथ भी ये वाला हैक ट्राई कर सकते हैं।
अब मैं अपने वीडियोस में इतनी बार इनविटेशन कार्ड्स का यूज़ करती हूँ तो एक हैक उससे रिलेटेड ना हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता है।
तो आपने देखा होगा मैं अपने कई सारे DIYs में इस तरह का जो एक मोटा वाला कार्डबोर्ड आता है वो यूज़ करती हूँ। तो ये भी मैं कभी ख़रीदती नहीं हूँ, इसका भी जुगाड़ है मेरे पास। तो जो शादी के कार्ड्स होते हैं कुछ इस तरह से जो मोटे वाले शादी के कार्ड्स होते हैं उसके अंदर कुछ इस तरह के थिक कार्डबोर्ड्स होते हैं जो कि मैं हमेशा निकाल के रख लेती हूँ और इसी को मैं अपने कई सारे DIYs में यूज़ करती हूँ। तो जो डिफरेंट डिफरेंट शादी के कार्ड्स होते हैं उसमें अलग-अलग थिकनेस के हिसाब से इस तरह के कार्डबोर्ड्स होते हैं, तो आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, जिस भी थिकनेस का आपको चाहिए हो वो आप यूज़ कर सकते हैं।
तो जो हमारा नेक्स्ट हैक है वो भी शादी के कार्ड से ही रिलेटेड है।
तो अगेन आपने मुझे कुछ इस तरह की डोरियाँ आपने कई सारे DIYs में यूज़ करते हुए देखा होगा और डिफरेंट डिफरेंट कलर्स में है ये मेरे पास। तो कुछ शादी के कार्ड्स होते हैं जिसमें ऑलरेडी इस तरह की डोरी लगी रहती है, तो उसे ही मैं निकाल लेती हूँ और अपने DIYs में यूज़ कर लेती हूँ।
तो कई सारे DIYs हम ऐसे बनाते हैं जिसमें इस तरह के पतले रोप्स की ज़रूरत पड़ती है। चाहे तो आप इस तरह की रोप्स मार्केट से ले सकते हैं, लेकिन मेरे पास इसका एक दूसरा ऑप्शन भी है।
तो आप कोई भी टिश्यू पेपर ले लीजिए और उसको इस तरह से पतले पतले सेक्शंस में डिवाइड कर लीजिए। फिर आप हाथों पे हल्का सा पानी लेके जब आप इसको रोल करेंगे तो एक बिल्कुल पतली डोरी की तरह ये बन जाएगा। और इसी को यूज़ करके मैंने एक बॉटल DIY भी बनाया था और बिल्कुल भी ऐसा नहीं लग रहा था कि मैंने टिश्यू पेपर से इसको बनाया है, ये बिल्कुल कॉटन डोरी की तरह ही दिखाई देता है।
तो यहाँ आप मेरे पास कुछ कैंडल्स देख रहे होंगे और ये कैंडल्स मैंने काफ़ी टाइम पहले दिवाली पे बनाई थी। और ये जो अलग अलग शेप की कैंडल्स हैं, इसके लिए मैंने किसी भी मोल्ड का यूज़ नहीं किया था। इसके लिए मैंने घर पे एक छोटा सा जुगाड़ करके डिफरेंट डिफरेंट शेप के मोल्ड्स बनाए थे।
तो मैंने कुछ इस तरह के डिस्पोजेबल कप्स ले लिए थे। तो ये ऑलरेडी राउंड शेप में होते हैं, तो अगर आप इसमें डायरेक्टली वैक्स को पोर करेंगे तो आपको इस तरह की राउंड कैंडल मिल जाएगी। और जो बाकी के शेप्स हैं उसको बनाने के लिए मैंने पहले इसके ऊपर वाला पार्ट कट कर लिया और ट्रायंगुलर मोल्ड बनाने के लिए मैंने इसको तीन साइड से कुछ इस तरीके से प्रेस किया, जिससे इसने एक ट्रायंगुलर शेप ले लिया और इससे आप ट्रायंगुलर शेप की कैंडल बना सकते हैं। अब इसी तरह एक और मैंने कप लिया और उसको चार साइड से फोल्ड किया और कुछ इस तरीके से मैंने स्क्वायर मोल्ड बना लिया। और ये काफ़ी इजी है यूज़ करने में, आप सिंपली इसमें वैक्स पोर करिए और ये स्क्वायर शेप की कैंडल आपको मिल जाएगी। और जब ये वैक्स ठंडा हो जाए तो आप इजीली इसको फाड़ के अलग कर सकते हैं, जिससे कि आसानी से कैंडल मोल्ड से बाहर आ जाएगी।
तो मैंने सोचा कि आपके साथ भी इसको शेयर कर देती हूँ ताकि आप भी इस तरह के कैंडल्स अगर बनाना चाहें तो बना सकते हैं। I hope आज के सारे hacks आपको मज़ेदार लगे होंगे और अगर आपको पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। तो मैंने लास्ट वीक भी बोला था और वीडियो के स्टार्टिंग में भी मैंने एक सरप्राइज़ के बारे में बात की थी। अब तो आप लोग भी सुन सुन के एकदम बोर हो चुके होंगे कि मानसी क्या सरप्राइज़ है, अब बता भी दो। तो चलिए अब बात कर लेते हैं उस सरप्राइज़ के बारे में। तो आप लोग हमेशा से ही मुझे इतना प्यार देते हो, इतना ज़्यादा सपोर्ट करते हो, इतने प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हो, तो मुझे हमेशा ही लगता है कि मैं भी आप लोगों के लिए कुछ करूँ और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो कई बार ऐसा होता है कि मैं घर पे ऐसे डेली नीड्स के लिए कुछ छोटे छोटे DIYs करती रहती हूँ, बट वो मैं आपके साथ अपने वीडियोस में शेयर नहीं कर पाती हूँ, या फिर आप लोगों के भी कई बार कमेंट्स आते हैं कि मानसी हमारे पास ये चीज़ रखी है, हम इसको कैसे recycle करें या इसको कैसे बनाएं, या इस तरह के कई सारे कमेंट्स आते हैं। तो वो छोटी-छोटी चीज़ें जो मैं अपने नॉर्मल वीडियोस में शेयर नहीं कर पाती हूँ, तो मैंने सोचा कि वो सारी चीज़ें भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर पाऊँ। या फिर कई बार ऐसा भी हो जाता है कि मैं कई बार घूमने चली जाती हूँ और उस वीक वीडियो नहीं आ पाती है, तो कई सारी लाइफ अपडेट्स होती हैं जो मैं चाहती हूँ कि मैं शेयर करूँ, बट वो इस चैनल पे शेयर नहीं कर पाती हूँ। तो इसके लिए मैंने अब सोचा है कि मैं एक नया चैनल बनाऊंगी और वहाँ पे मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस शेयर करूँगी। इस चैनल पे जो मेरे नॉर्मल वीडियोस हर वीक आते हैं जो कि नए नए कॉन्सेप्ट पे बेस्ड होते हैं, वो इसी तरह आते रहेंगे। और नए चैनल पे जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो हम इस चैनल पे नहीं दिखा पाते हैं, बहुत सारे tips और tricks, लाइफ अपडेट्स और जो भी कुछ पर्सनल बातें करनी होती हैं वो हम उस चैनल पे करेंगे। तो अगर आप लोग मुझे और ज़्यादा देखना चाहते हैं और अगर आपको मेरा ये आइडिया अच्छा लग रहा है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोग क्या सोचते हैं इस बारे में, मेरे वो सारे वीडियोज़ आप देखना पसंद करेंगे कि नहीं। और इसके अलावा भी अगर आप लोग कुछ नई नई चीज़ें देखना चाहते हैं तो आप वो भी मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, ताकि मैं नए चैनल के लिए और ज़्यादा ideas आपके साथ शेयर कर सकूं।
सो, हालांकि मैंने सोचा था कि जब मेरे 50 के सब्सक्राइबर्स हो जाएंगे तब मैं ये नया चैनल स्टार्ट करूंगी, लेकिन आप लोगों का इतना प्यार जो मिलता है उसको देखते हुए मैंने डिसाइड किया कि ज़्यादा वेट नहीं करते हैं, ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए उसके बारे में जल्दी सोचते हैं। तो जैसा भी आपका रिस्पांस रहेगा उस हिसाब से मैं नई नई चीज़ें आपके साथ शेयर करूंगी। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.